दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल डेके किलासी ब्लूथ पर दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं दिल्ले पुलिस कोश्टेवल की कटोप के बारे में और जो आज का मारा मैं टोपिक रहेगा वो रहेगा कुछ बच्चों के 80 पलस नंबर है इसलिए डल लग रहा है तो अपना टोपिक शुरू करते हैं टाइम ना खराब करते और देखते हैं क्या है उससे पहले हम दोस्तों पहले वेकेंसी के बारे में देख लेते हैं जो इस बार दिल्ले पुलिस की जो वेकेंसी आई हुए वह कितनी है उन्ताइस सो दो है और य पेपर बहुत अप था दोस्तों बहुत टप पेपर आया हुए था ऐसा दिल्ले पुलिस ने आज तक का आज तक का दिल्ले पुलिस ने ऐसा पेपर नहीं लिया है जिसा एस पार पेपर आया हुए था तो इसलिए जो बच्चों का ओसतन रहा है वो कितना रहा है वो 50 से 65 के बीच में अब लेकिन कुछ बच्चों का उसतन 65 से 80 के बीच में भी आया हुए कुछ बच्चों के कितने नंबर है कुछ बच्चों के यहां पे 65 से 80 के बीच में भी आया हुआ है वे बच्चे वे है जो जादा पढ़ते थे वे वे है जो पढ़ाई में जादा टोप है जो ठ ठीक ठाक तयारी कर चुके थे दिल लिप्रिस के लिए ठीक हैं दोस्तों लेकिन इसमें कुछ बच्चों के 80 प्लस नंबर भी आयो है अब दोस्तों जिनके 80 प्लस नंबर आयो है एक बार पहले उनके बारे में सुल लो यह आपको भी पता है पेपर का लेविल जैसा था इस प अब नबॉब पलस बान बान में नंबर आ रहे है उसमें कोई वह नहीं है वें सही है बिल्खो लेकिन दूस्तों आप बताओ इतने नंबर आ सकते आये समव है system सब्सक नहिए तो इतने जो नंबर आये वह है जिननोंने इस पेपर में दहन लेया बाजी कि यह है नहीं पप पढ़ाई करने वाड़ा तो इतने नंबर इसमें लाए नहीं सकता है, तो अब जो हमारा टोबिक है, वह हम उसके बारे में बात करते हैं, अब यह बताओ दोस्तों, जो 80 प्लस नंबर पाने वाड़े, कितने बच्चे पाएगे, सोच के बताओ, कितने बच्चे पाएगे, 80 हड्सेद सो या फिर दूस्व माल लो मैं हड्स्य लेके चल रहू मैं मान रहो 500 बच्चे पाएगे कितने पाएगे ने जब लेकिन Пр दोस्तो इनके बीच में झो पाएगे यहां पर आप इन में एक जार बच्चे वाल लीजिए यह तोतल कितने होगे दोस्तों ये टोटल मिला के 1500 हो गई लेकिन इतने पाएंगे नहीं मैं अनुमान बता रहा हूँ और हाइस लेके चल रहा हूँ अब इतने हमारे इसमें ये वे है जो 65 से पलस है जो 65 पलस जिनके नंबर आये हो है ये मैंने आपको सिमझाया इसमें कितने हैं 1500 बच्चे आप माल लो अब इन 1500 में से दोस्तों ये बात बताईए इन में से फिजिकल कितनों को लगेगा फिजिकल कितने बच्चे मारेगे इन में से आप 10% बच्चे इन में से कम से कम 10% बच्चे ऐसे होगे जो फिजिकल में बाहर होगे नहीं होगे तो ज़ादा लेकिन मैं 10 परशेंट ही मानों बस कितना 10 परशेंट जब आप इसका 10 परशेंट नेकालोगे तो कितने 500 भच्चे होगे नहीं होगे मैं अब आप स्सक्राव पंतर्थे हैं poi यई हैं या फिर 진ध नहीं होगे tie न आता नहीं है नहीं है आपने इसमें से ये पंद्रह सो तो ये थे सो इसमें से खतम होगे तो कितने खतम होगे चोदे सो इसमें से खतम कर लो ये चोदे सो जिव इसमें से खतम करोगे तो दोस्तो कितने बचेगे आप अपना भी देख लो पच्छिस सो दो की वेकैंसी रह गई नहीं रह गई पच्छिस सो की वेकैंसी रह गई नहीं रह गई यह जो पच्छिस सो की वेकैंसी है यह कहां जाएंगे यह भी तो भरी जानी है यह इसमें कोन आएगा उनके बारे में देख लो इसमें यही तो आएगे जो 50-60 के बीच में है आएगे नहीं आएगे दोस्तों बताओ यही तो आएगे पचास-65 के बीच वाड़े या नहीं आएगे तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ आप इन अपुआउ से दूर है अग उसके इतने नमबर है नमबर है मैंबी कहता हूँ उनके इतने नमबर है लेकिन आप परिसान मतुए यह वह इतने बच्चे नहीं है ज्यादा बत्चे नहीं दो星 सोगे नहीं दो बारे में नहीं पता है तो मैंने उसकी वीडियो बना रख्या आप उपर I button से देख सकते हो ठीक है अब मैं बात कर लेधा हो female के बारे में जो female है दोस्तों आप देखो female में कोई लपना नहीं है कोई दानले बाजी का कोई वो नहीं है ठीक है नहीद female में लड़किया इतना कि paper आउट कर उक्रै जाधी तो female में तो कोई इतनी ओंधी नहीं है female में तो यदि करवाएगी तो किते ना 2-4 यदि से पर आउट करoyu तो स्से फालत नहीं है और यह तो मैंने बहुत बता दिया तो यदि आप इसमें से सो वेकेंसी अटाओंगे तो कितनी बची फिर भी अठारे सो बच रिए अठारे सो बच रिए नहीं है आप इसे 34 को भी अठालो मैंने अठारे सो मान ली ठीक है नहीं अठारे सो वेकेंसी फिर भी आप दोस्तों आप अपना आप को देखो अठारे सो वेकेंसी फिर भी बची हुई है बची हुई नहीं है और लड़कियों के नंबर कितने आयो है लड़कियों के नंबर जाद नहीं है 40 से 55 के बीच में गूम रहा है लड़कियों के नंबर ठीक है दो चार के यह जो इससे उपर है 10-20 के पाएगे लेकिन लड़कियों के नंबर इतने गुम रहे इससे फालतू नंबर कहीं नहीं है आई बास से उजबे तो आप तो यदि आपके इतने नंबर है तो आप अपनी तयारी में लग जाओ आप परिसान मत हो अपनी तयारी में अभी से लग जाओ ठीक है यदि आप ऐसी देखते रहोगे कितने बजाएगी मेरिट कितने बजाएगी तो आप फिर टाइम पर रेस में फिजिकल में बाहर हो जाओगे इस बात का जान राकना आपका नंबर 100% आएगा क्योंकि कुछ तो नंबर है तो आप अपनी तयारी में लग जाओ फिजिकल में और आप घपराओ मत आपको तो टनने की जरूती नहीं है आप तो अपने फिजिकल में अब मैं थोड़ी सी बात कर लेता हूँ एक्स सर्विसमेन के बारे में जो हमारा दिल्ली पुलिस का पेपर था इसमें 25 र 20 सवाल तो सभी कर सकते हैं रिजिनिंग के 20 सवाल तो सभी कर सकते हैं कर सकते हैं नहीं है एक सर्विसमेन के बारे मता रहा हूँ मैं जो मैत था मैं मैत के बारे मता रहूं मैत में जो हमारे 15 सवाल थे 15 सवाल में से एक सर्विसमेन थोड़ा सा यहां पे गड़बड कर देग ठीक है यदि तुक का वगेरा मार गाया हो तो वह बात अला गया उपर की नहीं तो पांच हाइस्ट है अब मैं बात कर लेता हूँ आपके कम्पूटर की कम्पूटर के लेकिन 2-3 इस फालतू नहीं है इतने नंबर होगे आप यदि तुक कमार गया होगे तो highest आपके 4 पाएगे बस 4 से फालतू तो आई नहीं है अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं जीके की जो जीके है जीके में मैं आपके highest 20 नंबर मान रहा हूं बस 20 आए नहीं होगे तने पर ल आपके इतने नंबर है 40 या 40 से उडंचस के बीच में यदि आपके नंबर है तो आप भी अपने फिजिकल की तैयारी कर दो क्योंकि आपका भी नंबर 100 परसेंट आएगा लिखित में ले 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 ना ठीक है इस से उपर नहीं जाएगी मेरिट और अपना टाइम मत कराब अब आप अपने फिजिकल में लग जाएए और डनने के कोई बात नहीं है बस इस वीडियो में यही बताना चाह रहा था आप डरो मत आप अपने फिजिकल की तैयरी करो दोस्तों तो यही था आज के हमारी इस वीडियो में यदि आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी हो तो इसे like, share और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ने बोले क्योंकि मैं आगे भी ऐसी ऐसी वीडियो मनाते रहूँगा धन्यवाद